आखेर दो भागों में क्यों कटी होती है सांपों की जीब इस महागरंथ में चिपा है गेहरे रहसे कराज सांपों को देखते ही अकसर लोगों की सिट्टी पिटी गुम हो जाती है आपने भी अपनी जिन्दगी में कई सांप देखे होंगे और इतना तो जरूर जानते होंगे कि सांप की जीब भागे से दो हिस्सों में बंटी हुई होती है लेकिन क्या आप जानते हैं कि ऐसा क्यों है? सामपो की जीब दो भागों में कटी हुई होने के पीछे एक गैरा रहसे चुपा हुआ है जिसका उलेक महाभारत में मिलता है महरशी वे दव्यास द्वारा लिखी गई महाभारत में सामपो की जीब से जुड़ी एक बहुत ही रोचक अथा है महाभारत के अनुसार महरशी कशप की 13 पत्निया थी इन में से कद्रू भी एक थी सभी नाकद्रू की ही संतान है वहीं महरशी कशप की एक अन्य पत्नी का नाम विंता था जिनके पुत्रपक्षी राजगरोड है एक बार महर्शी कशप की दोनों पत्नियों कद्णू और विंता ने एक सफेद घोडा देखा उसे देखकर कद्णू ने कहा कि इस घोडे की पूँच काली है और विंता ने कहा कि नहीं सफेद है इस बात पर दोनों में शर्ट लग गई तब कद्णू ने अपने नाग पुत्रों से कहा कि वो अपना आकार छोटा करके घोडे की पूँच से लिपट जाएं ताक कि घोडे की पूँच काली नजर आए और वेशर्ट जीत जाएं उस समय कुछ नाग पुत्रों ने ऐसा करने से मना कर दिया तब कद्रू ने अपने पुत्रों को ही शाप दे दिया कि तुम राजा जन मेजे के यगह में भस्म हो जाओगे। शाप की बात सुनकर सभी नाग पुत्र अपनी माता के कहे नुसार उस सफेड घोडे की पूच से लिपट गए, जिससे उस घोडे की पूच काली दिखाई द देने लगी। शर्थारने के कारण विंटा कद्रू की दासी बन गी। जब विंटा के पुत्र गरूर को ये बात पता चली कि उनकी मां दासी बन गई है तो उन्होंने कद्रू और उनके नाग पुत्रों से पूचा कि तुम्हें मैं ऐसी कौन सी बस्तुला कर दूँ, जिस